हेलो गाईज, वेलकम टो माईवीटीव चैनल, टेवर वडियो संतोस में आपका स्वागत है, आज मैं जो आपके भी वीडियो लेका रहे हूँ, वो दानापूर में बन रहा है, जो की बन रहा है सभूना मोड से दानापूर स्टिसन तक जिसका मैं वीडियो आपको दिखा र होते हैं, आज हम आपको स्वागुना मोड से दानापूर स्टिसन का एट लेंड जो रोड बन रहा है, उसका हम अपडेट दे रहे हैं, यह जो आप देख रहे हैं, यह एट लेंड रोड है, जिसका का मैं तेजी से चल रहा है, आप देख रहे होंगे, बीच में डिवाइडर दे दिया गया है, यह रोड एट लेंड है, जो कि फोर लेंड बाए साइड में है, फोर लेंड जो दाइने साइड में आप देख रहे होंगे, यह इस तरह का बिहारा पहला कॉंसेप्ट है, जो कि एट लेंड है, जो कि पट इसका काम ने सोच चुका है लाश्ट कभी काम बाकी है जो आप देख रहे हैं यह सामने जो अंडर पास है यह इसका ढलाई करना बाकी है दूनों तरफ कि यह बाइस साइड में और जाहिने साइड में भी ऐसा ही बाकी है अंडर पास कंप्लिट होते ही यह रूट कुछ घातन हो जाएगा और इसका काम कम से कम यह 80% तो इसका काम हो चुका है कंप्लिट हो चुका है आप दुनों तरफ देख रहे होंगे पीछ हो चुका है कहीं कहीं जो अंडर पास है उसका अभी काम चल रहा है जैसे यह आप सामने देख रहे हैं अंडर पास यह अभी बन चुका है लेकिन यहां अभी फिनिसिंग करना बाकी है और यह जो आप सामने देख रहे हैं बीजी के खंबे जो अभी में सदक पर ही है इसको उखाड को साइड में करना अभी बाकी है अभी बहुत जगा ऐसा है कि बीजी के खंबे रोड पर हैं कहीं कहीं तो हो चुका है जैसे आप देख रहे हैं सामने यह जो आपको बीली के खं और इस रोट से मेट्टो भी गुजरने वाली है जो कि भुविस मेट्टो इस रोट से गुजरेगी आप देख रहे होंगे पहीं कहीं पीज हो चुका है जो थोड़ा बाकी है वो जल्दी कंप्लिट हो जाएगा लेकिन अभी लॉकडाउन के चलते काम अभी सलो हो गया है यह रोड इस साल के अंद तक कंप्लिट हो जाएगा जो कि नौवंबर दिसंबर तक यह चांस है कि कंप्लिट हो जाने का अभी तक आप मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को प्लीज सस्क्राइब कर ले क्योंकि ऐसा ही वीडियो मैं हमेशा लाता रहता हूँ तो आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूले क्योंकि मैं जब भी वीडियो अ तो मैं उसका ज्वाब दे सकता हूं तो आप लोग मुझे इंस्ट्राग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लीड मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप उस पर जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और ये रूड बन जाने से दिली गुरगाओं जैसा फिल होगा क्योंकि दिली गुरगाओं में ऐसा ही रूड है जो हम अपने पटना में फिल कर सकते हैं जो कि ये दानापूर से सहुना मोड के बिच ये बनेगा अब हम आ चुके हैं दानापूर स्टेशन के तरी ये जो आप देख रहे हैं रेलवे का ओफिस है जो की रोड एटलेन यहीं तक रहेगा आज का वीडियो में इतना ही और अंतक देखने के लिए आप सभीको धनबाद आज का मेरे वीडियो आपको पसांद आए तो आप मेरे चैनल को सेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भुदें ताकि मेरे अगले आने वीडियो का आपको नोठीक्सन तब तक के लिए भाई और टेखिए